जब हमारे देश में सरकस में जानवरों की खेल पर पबंदी लग गई कि आप टॉर्चर करते हो जानवरों को तो जानवरों को खेल नहीं हो सकता तो कोलकाता कि एक बड़ी फेमस सरकस थी उनके पास 10 शेर और 7 हाथी थे लेकिन हरों शेर जो थे वो मीट खाते थे और हाथी चारा खाते थे तो उनका खर्च हो रहा था इंकम नहीं थी तो सरकस वालन सोचा अब इनका क्या करेंगे उन्होंने 10 के 10 शेरों को एक ट्रक में बिठा कर बंगाल के जंगलों में छोड़ दिया 15 दिन के बाद पता चला उन 10 शेरों में से 7 शेरों को जंगली कुत्ते खा ग सिर्देर इसलिए जो माबाप अपने बच्चों के लिए ज्यादा बी बैइंक बैलेंस ज्यादा बड़ी प्रॉप्टी सब्लाइब इस चोड़ के जाते यंद असल में वो अपने बच्शों को सरकस के शेर बना जाते हैं हम आज फैसला कर ले इस शो के जरीए कि भले दो दिन भूखे रह लेंगे लेकिन अपना शिकार खुद मार के खाएंगे क्योंकि हम लोग नीचे से आएं हर हर फिल्ड में दो किसम के लोग होते हैं ग्रास रूटर्स और पैराशूटर्स फर्क सिर्फ इतना है ग्रास रूटर्स सिर्फ ऊपर को जा सकते हैं और पैराशूटर्स सिर्फ नीचे को आ सकते हैं